उनको प्रणाम करता था तो एक ही आशीर्वाद देते थे, स्वर्णकार भव। जब मैंने को भी आशीर्वाद यही मिला तो मैंने उनको पूछा, महाराज जी अब सुनार कैसे बने? ब्राह्मण घर में शरीर पैदा हुआ तो अब तो सुनार के घर में पैदा नहीं होगा, तो अगला मामला है। अरे उन्होंने कहा शरीर से बनने की जरूरत नहीं, बुद्धि से बनो। तो उन्होंने कहा बुद्धि से बनने का अभिप्राय क्या है? उन्होंने कहा जैसे स्वर्णकार बेचता सोना नहीं है, आभूषण है, और खरीदता सोना है। आप उसकी दुकान से खरीद करके ले आओ, कोई स्वर्णकार यहाँ बैठे हों तो नाराज मत हो जाना, हमको तो किसी ने कहा एक ही सोना सुनार के पास चार पांच बार पहुंच जाए तो उसके बाप का है। संस्कृत में उसका नाम पश्यतो हरा है, पश्यतो हरा। आप देखते रहो तब भी वो हरण कर ले। आप चाहे कितना उसके आपने आंखों के सामने काम कराओ कि हम आंखों के सामने काम करेंगे, किंतु तब भी वो चुरा ले। कहावत तो ये है कि स्वर्णकार अपनी माँ को भी नहीं छोड़ता चुराने में, वो भी महाराज उसके पास यदि बनाने के लिए गए तो उससे भी कुछ ना कुछ निकाल लेता है। किंतु तुम्हारे ध्यान देने की बात जो इसमें मूल रूप से है स्वर्णकार भव में, उसकी दृष्टि सोने पर होती है, आभूषणों पर नहीं होती है। कितने कैरेट सोना है, तत्व पर दृष्टि हो, ये नाम रूप पर दृष्टि ना हो। दृष्टि कहाँ हो? दृष्टि तत्व पर बनी रहे। यदि सर्वम परित्यज्य तिष्ठम, महाराज ये कह रहे हैं, या संसार नामक व्याधि का केवल यदि कोई औषधि है, ये संसार नामक व्याधि की कोई यदि दवा है तो एकमात्र दवा है इसका ज्ञान, और कोई इसकी औषधि नहीं है, दूसरा कोई महाराज इसमें साधन नहीं है, ज्ञान ही इसकी औषधि है। उसके बाद महाराज श्री राघव ने हमारे कहा कि प्रभु मैं एक प्रश्न आपके चरणों में बंधन करके पूछता हूँ कि ये जगत परमात्मा से बना ऐसा कहते हैं, आप कह रहे हैं कि ये मिथ्या है, तो ये भोक्ता कौन बनता है, ये दैव किसे कहते हैं? ये प्रश्न कर रहे हैं। एवं स्थिते मुनिश्रेष्ठ दैवम नाम किमुच्यते, ये दैव किसका नाम है? किमुच्यते तथा कर्म कारणम च किमुच्यते। आप कृपा करके हमको बताइए, मैं पूछना चाहता हूँ दैव किसे कहते हैं और महाराज कर्म क्या है, कारण क्या है, कर्म किसे कहते हैं और कारण किसे कहा जाता है, आप कृपा करके हमको बताइए, ये हम प्रश्न पूछना चाहते हैं। तो इन्होंने महाराज इतनी सुंदर बात कही है, हमारे श्री vashisht जी महाराज कहते हैं कि जहाँ तक आपकी दृष्टि जा रही, जीव, कारण, कर्म, चित्त, इस महाराज ये सब के सब जो हैं ये ब्रह्म के ही नाम हैं।
सब किसके नाम है? ब्रह्म के ही नाम है। चाहे जीव कह दो, चाहे कारण कह दो, चाहे कर्म कह दो, चाहे चित्त कह दो, चाहे स्पंद कह दो, ये सब नाम तो नारायण उसी के हैं। अब बात यह है, अगर इसको महाराज हमारे पुराने महात्माओं के आधार पर, इसलिए जीव और ईश्वर में क्या फर्क है? जीव ईश्वर ब्रह्म यदि आप देखें तो नाम की दृष्टि से अलग अलग दिखते हैं। बात यह है नारायण, शुद्ध विद्या में पड़े हुए प्रतिबिंब का नाम है ईश्वर, और मलिन अविद्या में पड़े हुए प्रतिबिंब का नाम है जीव। तो यदि भाग त्याग लक्षणा के आधार पर आप देखो तो वहां यदि शुद्ध हटा दो, यहां मलिन हटा दो, तो क्या होगा? अगर शुद्ध हटा दिया गया, मलिन हटा दिया गया, दोनों का महाराज हटा दिया जाए तो जीव और ईश्वर में क्या भेद है? कोई भेद ही नहीं है। ब्रह्म के अतिरिक्त क्या है उसमें? केवल मलिन अविद्या में पड़ा हुआ प्रतिबिंब था तो मलिन अविद्या हटा दो। हमारे संत जन सुनाते हैं, मानो एक व्यक्ति कहीं जब महाराज मिला तो वह पैंट कोट टाई पहने हुए था, और बाद में मिला तो भिखारी था, कपों कौपीन धारण किए था, कुछ नहीं था। देखने वाले ने कहा कि लगता तो वही है जो महाराज ये पैंट कोट टाई पहने हुए वाला व्यक्ति था, किंतु महाराज वो तो पैंट कोट टाई पहने हुए था, वो कैसे हो सकता है? तो बोले पैंट कोट टाई हटा दो और इसका भिखारी का भेष हटा दो तो दोनों तो एक ही है ना, केवल भेष से ही तो अलग लग रहा है। भेष के कारण ये भिखारी कहा जा रहा है और वो भेष के कारण बाबू कहा जा रहा है। अगर कपड़े को हटा दिया जाए तो न तो बाबू कहा जाएगा और न इसको भिखारी कहा जाएगा। तो महाराज यही अविद्याजन्य जो महाराज शुद्ध विद्या हटा दिया जाए, मलिन अविद्या हटा दिया जाए तो उसी के नाम है, वही जगत का कारण है। और उसके अतिरिक्त दूसरा है ही कहाँ, उसके अतिरिक्त कुछ दूसरा है ही नहीं। और महाराज ये मन का ही सारा खेल है। तो कहा महाराज ये मन का खेल है सब, और मैंने कल निवेदन ही किया था, मन माने कुछ दूसरा मत समझिएगा, मन नाम अविद्या का ही है, मन नाम माया का ही है, और ये सारा खेल उसी का ही है। तो इन्होंने कहा कि महाराज आप कृपा करके बताइए इस मन को कैसे उसमें लगाया जाए, तदाकार कैसे किया जाए, सदा सर्वदा ये मन उधर लगा रहे इनके चिंतन में। आप कृपा करके हमको को मोक्ष को विचार, आप महाराज मोक्ष किसे कहते हैं, विचार किसे कहते हैं। जब हमारे श्री महाराज vashisht जी महाराज के सामने इन्होंने पूछना प्रारंभ किया तो इन्होंने बताना प्रारंभ किया है।
आप विचार की कई कल धाराएं हमने सामने रखी थी। शुद्ध, सर्वव्यापक ब्रह्म अनंत और हमारा अद्वितीय है, इसका बारंबार चिंतन करना। शुद्ध है, सर्वव्यापक है, ब्रह्म है, अनंत है, अद्वितीय है, वही भ्रांतिवश अशुद्ध सा लग रहा है। भ्रांतिवश शुद्ध सर्वगतम ब्रह्मन अनंतम अद्वितीयम, ये जो बोध है इसका बारंबार महाराज चिंतन करना है। और जब महाराज ये सृष्टि आपको जैसे दिखती सागर में, सागर से जैसे तरंगें उठती हैं, वैसे ये सृष्टि का यहाँ एक बड़ा सुंदर प्रयोग किया गया है, काक ताली न्यायवत। काक ताली न्यायवत का अभिप्राय क्या है, इसको कैसे समझा जाए? जैसे मानो कोई काक उड़ करके जा कर के बैठ गया किसी वृक्ष पर, और वो वृक्ष नारियल का है, और बैठते ही महाराज वो नारियल का फल टूट गया। तो क्या उसके बैठने से टूटा? उसको भ्रम हो गया कि हमारे बैठने के कारण वह टूटा हुआ है। उसके बैठने के कारण टूटा नहीं हुआ है, वो तो सहज पहले से टूटा था। नहीं काक क्या तोड़ सकेगा उसको? महाराज उसके फल को काक के बस का थोड़ी तोड़ना है, वो तो एक संयोग है और कुछ नहीं है। उसका बैठना हुआ, उसका टूटना हुआ, उसके पुरुषार्थ से वह नहीं टूटा हुआ है। तो महाराज ये संयोग मात्र जगत है, ये किसी ने इसको बनाया नहीं है और न इसका कोई महाराज चिन्ह बनाने वाला है। इसके बाद इसको महाराज विशद ढंग से समझाने के लिए हमारे श्री vashisht जी महाराज ने एक उदाहरण दिया है। कहते इतिहासम पुरातनम, एक पुरातन इतिहास है। वैसे तो रस राक्षस एक है महाराज, उसके साथ राक्षसी के साथ जो वार्तालाप हुआ है मेन सुनाना, तो इनका उस राक्षसी का चरित्र सुना करके और मंत्री के साथ में राजा के साथ जो उस राक्षसी का वार्तालाप हुआ है उससे जो तत्व निकला है वो सुनाना चाहते हैं। किंतु हमारे यहाँ तो ये परंपरा है, किसी बात को सुनाएंगे तो पहले दृष्टांत सुना देंगे, क्योंकि कथा सुनाएंगे बाद में भाई ये वार्ता हुई थी उस जगह, क्योंकि वार्ता की चर्चा करना मानो गीता सुनाना है, तो गीता की चर्चा सुनाने के लिए पहले महाभारत सुना दी गई, भाई ऐसे हुआ ऐसे हुआ, उसने अन्याय किया, राज नहीं दिया, तो राज न दिया तो श्याम सुंदर फिर शांति दूत बनकर, ये भूमिका ही है सब, शांति दूत बनकर गए, फिर युद्ध हुआ, फिर धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में इकट्ठे हुए, वहाँ अर्जुन मोहग्रस्त हो गया, फिर प्रणाम करके उसने शिष्यत्व स्वीकार किया, तब ठाकुर जी ने ये सुनाया।
तो महाराज सुनाना तो गीता उद्देश्य है, किंतु इतनी बड़ी भूमिका बना दी गई क्योंकि दृष्टांत के माध्यम से ये दर्शन समझ में आ जाता है। तो इन्होंने महाराज एक दृष्टांत सुनाना प्रारंभ किया है कि हिमालय पर्वत के उत्तर में कहते हैं अस्थि कज्जल पंक्ति के समान एक महाराज काजल के समान एक राक्षसी थी जिसका नाम था करकटी। बड़ा महाराज विस्तार से इसका वर्णन है। एवं विसूचिका भी उसका नाम था और दूसरा उसका नाम था अन्यायबाधिका। तीन इस देवी के नाम हैं। एक तो इसका नाम करकटी भी है, दूसरा विसूचिका नाम है और तीसरे ये अन्यायवादिका भी है। इसका इतना विशाल शरीर है, इतना विशाल शरीर है, इसके शरीर का बहुत बड़ा विस्तार से वर्णन किया गया है। और महाराज इसका पेट कभी भरता ही नहीं है, चाहे कितना इसको भोजन करा दिया जाए, अतृप्तो या कभी तृप्त नहीं होती है। इवा भूत जठरतो नलाह, लगता है महाराज जठराग्नि इसके पेट में जलती है, चाहे कितना डाल दिया जाए सब राख हो जाता है। और ये जहाँ जहाँ जाती है महाराज जाने कितने लोगों को खा जाती है। इससे बचने का साधन लोगों के पास नज़र नहीं आता है। एक हजार वर्ष तक महाराज इस प्रकार से या लोगों को खाती रही, भक्षण करती रही, किंतु पेट नहीं भरता। तो इसने सोचा तप करें, भाई हमारा पेट ही नहीं भरता है। कई लोगों का होता है महाराज रोग हो जाए तो कितना भी खाओ पेट ही न भरे, तो इसका पेट नहीं भरता। अथ वर्ष सहस्त्रेण ताम पितामह महाराज इसने ब्रह्मा जी महाराज की आराधना करना प्रारंभ किया कि ब्रह्मा जी महाराज से कुछ मांगेंगे। दारुणम ही तपस सिद्ध ही, उसने एक हजार वर्ष तक इस करकटी ने बड़ा दारुण तप किया। और जब दारुण तप किया तो सच ब्रह्मा जी महाराज जब इनके सामने प्रकट हुए तो इसने मांग रख दी कि हमको क्या चाहिए। अब महाराज मांगना भी सबको नहीं आता है, मांगने की भी कला है और मांगना आना चाहिए। हमारे एक महात्मा सुनाते थे कि संयोग से पति पत्नी ने और उनके बेटे ने आराधना की, और आराधना किया तो इष्ट देवता प्रकट हो गए। और जब इष्ट देवता प्रकट हुए बोले वर मांगो, तुम लोग एक एक ही वर मांगो, मांग सकते हो, एक से अतिरिक्त।